नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नीति आयोग की बैठक 27 को सीएम हेमंत लेंगे हिस्सा। नई दिल्ली में 27 जुलाई को प्रस्तावित नीति आयोग की नौवीं गवर्निंग काउंसिलिंग की बैठक में मुख्यमंत्री Hemant Soren हिस्सा लेंगे। इस बैठक में एजेंडे को लेकर सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में मुख्य सचिव की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक हुई। बैठक में कई विभाग के सचिव भी थे। सूत्रों के मुताबिक बैठक में भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने के लिए विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस दस्तावेज पर चर्चा की जाएगी। हेमंत भी इस पर अपनी राय रखेंगे। इसे लेकर भी बैठक में चर्चा हुई है। बैठक में मुख्यमंत्री झारखंड के संदर्भ में कई बातों को रख सकते हैं। झारखंड का केंद्र सरकार पर बकाया राशि इनमें सबसे प्रमुख है। एचईसी के मुद्दे को भी उठा सकते हैं। बीते दिनों सीएम ने रांची में आयोजित एक कार्यक्रम में केंद्र से मांग की है कि अगर केंद्र से एचईसी नहीं संभल रहा है तो राज्य सरकार के हवाले कर दे। मुहर्रम को लेकर रोड में कल 10 बजे से वाहनों के प्रवेश पर रोक। राजधानी में निकलने वाले मुहर्रम के जुलूस को लेकर बुधवार को मेन रोड समेत उसके आसपास के मार्गों में भारी निजी और यात्री वाहनों के प्रवेश पर रोक रहेगी। सुबह 10 बजे से जुलूस की समाप्ति तक वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। इसको लेकर ट्रैफिक एसपी कैलाश करमाली ने सोमवार को आदेश जारी किया है। जारी आदेश के अनुसार कई रूट को भी डाइवर्ट किया गया है। मुहर्रम पर रांची जिले में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। 200 से अधिक स्थानों पर पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। पुलिस गश्त के साथ क्यूआरटी भी रहेगी। क्यूआरटी में पुलिस के वरीय अधिकारी रहेंगे। बता दें, रांची समाहरणालय में सोमवार को केंद्रीय शांति समिति की बैठक में उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा और एसएसपी चंदन सिन्हा ने यह जानकारी दी है। बैठक में सभी से शांतिपूर्वक तरीके से मुहर्रम मनाने और इसमें सहयोग करने की अपील की गई है। सीएम हेमंत ने दिल्ली में पीएम मोदी से की मुलाकात। झारखंड के cm Hemant Soren ने दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी से शिष्टाचार मुलाकात की है। उन्होंने अपने एक्स हैंडल पर तस्वीर भी साझा की है। वहीं इन्होंने अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी भेंट की। मालूम हो, हाल ही में जमानत पर जेल से बाहर आए Hemant Soren ने तीसरी बार झारखंड के सीएम पद की शपथ ली है। एक दिन पहले हेमंत ने वाराणसी के मंदिर में पूजा अर्चना की और वहां की गलियों में घूमे। उन्होंने इसकी तस्वीर भी साझा की है। इसके पहले हेमंत दिल्ली में कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व से भी मुलाकात कर चुके हैं। राज्य में इसी वर्ष विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, जिसकी तैयारी में सभी दल जुटे हैं। बता दें, झारखंड में विधानसभा इक्यासी सीटों पर चुनाव लड़ा जाएगा। महागठबंधन में झामुमो, कांग्रेस और राजद साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे।
सहायक पुलिसकर्मियों ने मोराबादी में सात घंटे प्रदर्शन किया। Jharkhand के 12 जिलों के 2300 सहायक पुलिसकर्मी Jharkhand पुलिस में समायोजित की मांग को लेकर पिछले कई दिनों से मोराबादी मैदान में अनिश्चितकालीन धरने दे रहे हैं, लेकिन कोई उनकी सुध नहीं ले रहा। इस कारण उनमें आक्रोश है। सहायक पुलिसकर्मी सोमवार को मोराबादी से राजभवन घेराव करने के लिए निकले। इसकी जानकारी मिलते ही भारी संख्या में रैपिड एक्शन पुलिस एवं जिला बल को तैनात कर मोराबादी टीओपी के समीप बैरिकेटिंग कर उन्हें रोक दिया गया। सहायक पुलिसकर्मी सोमवार को दिन के 12 बजे से शाम 7 बजे तक लगातार सात घंटे तक प्रदर्शन करते रहे। बाद में सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने उन्हें डीआईजी, आयुक्त, उपायुक्त व एसएसपी को मांग पत्र सौंपने और प्रतिनिधिमंडल को उन अधिकारियों से मिलाने का आश्वासन दिया। इसके बाद सहायक पुलिसकर्मियों ने अपना प्रदर्शन समाप्त किया है। गिरिडीह में मेडिकल हॉल की आड़ में चल रहा था लिंग परीक्षण का खेल। गिरिडीह के सरिया थाना क्षेत्र अंतर्गत लक्ष्मी मेडिकल हॉल में पुलिस और स्वास्थ्य विभाग कोडरमा की टीम ने छापेमारी की है। कोडरमा के सीमावर्ती गिरिडीह जिले के स्टेशन रोड निकट इस मेडिकल हॉल में भ्रूण का लिंग परीक्षण किया जा रहा था। इस दौरान पुलिस ने छापेमारी कर पोर्टेबल अल्ट्रासाउंड मशीन व अन्य सामान बरामद किया है। बता दें, कोडरमा प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की टीम ने गिरिडीह पुलिस की मदद से सरिया थाना क्षेत्र अंतर्गत लक्ष्मी मेडिकल हॉल में छापेमारी, पोर्टेबल अल्ट्रासाउंड मशीन व अन्य सामान बरामद किए हैं। पुलिस ने मेडिकल हॉल से दो आरोपियों बिंदु सिंह और विनोद कुमार भारती को भी गिरफ्तार किया है। घटना की सूचना मिलने के बाद मेडिकल हॉल का संचालक पिक्कू मंडल फरार है। हजारीबाग से छह करोड़ के ब्राउन शुगर के साथ छह गिरफ्तार। नशे के सौदागरों के खिलाफ Jharkhand पुलिस की कार्रवाई जारी है। इसी क्रम में सोमवार को हजारीबाग पुलिस ने छह करोड़ रुपए से अधिक ब्राउन शुगर के साथ छह तस्करों को गिरफ्तार किया है। एनएच तैंतीस हजारीबाग बरही पथ स्थित नगवा के समीप लक्ष्मी लाइन होटल के पास से उन्हें पकड़ा गया। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी के एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स एवं हजारीबाग पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में एक कामयाबी मिली है। सदर एसडीपीओ कुमार शिवाशीष ने पत्रकारों को जानकारी दी। बता दें, हजारीबाग के सदर एसडीपीओ कुमार शिवाशीष ने बताया है कि गिरफ्तार तस्करों में चतरा जिले के पत्थलगड़ा थाना क्षेत्र के बरवाडीह निवासी खादिल और चतरा सदर थाना क्षेत्र के आजाद मोहल्ला के नूरुल्ला, सिमरिया थाना क्षेत्र के तपसा गेड़वा गांव के बलराम कुमार शामिल हैं। सहायक अध्यापक संघ के सदस्यों ने मुख्यमंत्री आवास घेराव को लेकर बनाई रणनीति। मधुपुर प्रखंड क्षेत्र की पटवाबाद पंचायत के फौजी मोड़ के पास सोमवार को मुख्यमंत्री आवास घेराव को लेकर सहायक अध्यापक संघ के सदस्यों की बैठक मोहम्मद आरिफ अंसारी की अध्यक्षता में हुई। मौके पर जिला अध्यक्ष अरुण झा ने कहा है कि पटवा बांध, नारायणपुर व सुग्गा पहाड़ी संकुल के संयुक्त बैठक में मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम 20 जुलाई को होना तय किया गया।
इसी तैयारी को लेकर बैठक की गई। उन्होंने कहा है कि सभी अध्यापक उन्नीस जुलाई को रात्रि में पाटलिपुत्र एक्सप्रेस से रवाना होंगे। उन्होंने कहा है कि इस बार सरकार से हमारी लड़ाई जो चल रही है, उसको हम लोगों को जीतना है। साथ ही सरकार को अल्टीमेटम देंगे कि जिस प्रकार 2018-19 का आंदोलन हुआ और हम लोगों ने उस समय की रघुवर सरकार को उखाड़ फेंकने का काम किया, इस सरकार के साथ भी किया जाएगा। किसानों का दो लाख तक ऋण माफी की स्वीकृति दी गई। सोमवार को जिला कांग्रेस कार्यालय में कृषि मंत्री दीपिका सिंह पांडे का पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। जिला अध्यक्ष प्रोफेसर उदय प्रकाश सहित पार्टी के नेता व कार्यकर्ताओं ने बाबा बैद्यनाथ की शिवलिंग की प्रतिकृति व बुक्के देकर मंत्री का स्वागत किया। मंत्री दीपिका ने कहा है कि पार्टी ने एक कार्यकर्ता को जितना पद और सम्मान दिया वह मेरे लिए बहुत है। आज मैं कार्यकर्ताओं की बदौलत मंत्रिमंडल में शामिल हुई हूँ। मंत्री ने आरोप लगाते हुए कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा बार बार राज्य के जो अस्थिर करने का प्रयास किया गया, जिसके लिए समय समय पर हमें विश्वास मत के लिए फ्लोर टेस्ट करना पड़ा। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार को कभी केंद्र सरकार का सहयोग नहीं मिला। राज्य का जीएसटी और रॉयल्टी का राज्य अंश केंद्र सरकार ने नहीं दिया। बावजूद राज्य सरकार ने अपनी बदौलत अबुआ आवास, सर्वजन पेंशन योजना सहित कई जनहित के कार्य किए हैं। बाबा मंदिर में उमड़े भक्त, शिव गंगा तक कतार। बाबा मंदिर में अब हर दिन श्रावणी मेले जैसा नजारा दिख रहा है। सोमवार को भी बाबा मंदिर में भारी संख्या में भक्त पहुंचे तथा आम कतार फुट ओवरब्रिज से बाहर निकलकर शिवगंगा तक पहुंच गई। इस दौरान छप्पन सौ चौरानवे भक्तों ने शीघ्र दर्शनम कूपन लेकर प्रशासनिक भवन के रास्ते से गर्भगृह पहुंचकर जलार्पण किया। यह कतार भी प्रशासनिक भवन से बाहर मंदिर परिसर होते हुए सरदार पंडा लेन तक पहुंच गई थी। वहीं पट बंद होने तक करीब सत्तर हजार श्रद्धालुओं ने बाबा बैद्यनाथ की स्पर्श पूजा की है। Jharkhand सरकार और विपक्ष दोनों एक दूसरे का पीठ सहलाते रहते हैं। सरजू राय। भारतीय जन मोर्चा के नेता सह जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय सोमवार को एक निजी कार्यक्रम में पाकुड़ पहुंचे। इस दौरान सर्किट हाउस में पत्रकारों से बातचीत की, जिसमें उन्होंने बताया है कि Jharkhand सरकार और विपक्ष दोनों एक दूसरे का पीठ सहलाते रहते हैं। पिछले साढ़े चार सालों में भाजपा ने विधानसभा में सरकार के खिलाफ कोई ठोस आरोप पत्र नहीं लाई है। वहीं राज्य सरकार अच्छे काम को कर नहीं सकती है और गलत काम को रोक नहीं सकती। मैं जब इन मुद्दों को उठाता हूं तो उसका समर्थन भाजपा के नेता विधानसभा के भीतर और बाहर नहीं करते। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का भाजपा कार्यकर्ताओं और नेताओं के साथ इतना साठगांठ है कि उनके खिलाफ किसी प्रकार की कोई कार्रवाई आज तक नहीं हुई, जबकि उनके विरुद्ध कई प्रकार की आवाज़ उठी। वहीं बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर उन्होंने कहा है कि बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर राजनीति की जा रही है। बांग्लादेशी घुसपैठिया जम्मू कश्मीर से लेकर दिल्ली तक फैल गए हैं।
पेट्रोल पंपों पर नो हेलमेट नो पेट्रोल का करे पालन उपायुक्त। पाकुड़ समाहरणालय सभागार में उपायुक्त मृत्युंजय कुमार बर्नवाल की अध्यक्षता में जिला सड़क सुरक्षा समिति की बैठक हुई। बैठक में पिछले बैठक में दिए गए निर्देश के आलोक में की गई कार्रवाई की समीक्षा की गई। इसके अलावा सड़क सुरक्षा के प्रति जागरूकता फैलाने, ओवर स्पीडिंग रोकने और रोड साइनेज लगाने, नो हेलमेट नो पेट्रोल का अनुपालन, गुड सेमेरिटन का प्रचार प्रसार, हिट एंड रन के लंबित मामले का निष्पादन, अनफिट वाहनों का चालान, ड्राइविंग लाइसेंस का अनुपालन सभी वाहन चालकों को करने सहित विभिन्न बिंदुओं पर समीक्षा हुई है। उपायुक्त ने पेट्रोल पंप पर नो हेलमेट नो पेट्रोल का कड़ाई से पालन करने के लिए जिले के सभी पेट्रोल पंप संचालकों को अनुपालन का निर्देश दिया है। सीएम हेमंत ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने मुलाकात की है। नई दिल्ली स्थित राष्ट्रपति भवन में अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ राष्ट्रपति से मिले हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर की है। बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ रविवार को ही दिल्ली पहुँचे थे। दिल्ली आने से पहले उन्होंने काशी विश्वनाथ मंदिर, विंध्याचल धाम में पूजा की। दो दिन पूर्व उन्होंने दिल्ली में सोनिया गांधी और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल से भी मिले हैं। अबुआ आवास लाभुकों को करे भुगतान रामगढ़ उपायुक्त। रामगढ़ जिले में अबुआ आवास योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभुकों का भुगतान जल्द किया जाना चाहिए, साथ ही उनका मकान भी अतिशीघ्र बनवाया जाए। यह बातें सोमवार को योजना की समीक्षा करते हुए डीसी चंदन कुमार ने कही है। योजनाओं के तहत हो रहे कार्यों को लेकर डीसी ने जिला समाहरणालय के सभागार में समीक्षा किया। इस दौरान बैठक में सर्वप्रथम डीडीसी रोबिन टोपनो ने अबुआ आवास योजना के तहत किए जा रहे कार्यों के संबंध में डीसी को विस्तार पूर्वक जानकारी दी, जिस पर डीसी ने बैठक में उपस्थित सभी अंचल अधिकारी व बीपीएम को अबुआ आवास योजना के तहत चयनित लाभुकों को दिए जाने वाले लाभ का भुगतान कर जल्द से जल्द आवास निर्माण कार्य को पूर्ण करने का निर्देश दिया। रांची के तमाड़ में बारातियों से भरी बस में दौड़ा करंट, तीन की मौत। रांची जिले के तमाड़ थाना क्षेत्र के चोंगा गुट्टू गांव में रविवार रात बड़ा हादसा हुआ है। यहां बस की छत पर बैठे तीन बारातियों की ग्यारह हजार वोल्ट के तार की चपेट में आने से मौत हो गई, जबकि पांच अन्य गंभीर रूप से झुलसे हैं। सभी घायलों को रांची के रिम्स में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार बस सरायकेला जिले के कुचाई थाना क्षेत्र के बारूहातू गांव से बारात लेकर तमाड़ थाना क्षेत्र के चोंगागुट्टू आ रही थी। गांव में प्रवेश करने से पहले ही पुलिया के पास बस की छत पर बैठे बाराती ग्यारह हजार वोल्ट की बिजली की चपेट में आ गए। इससे बस की छत पर खड़े तीन बारातियों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। करंट के बाद बस पर सवार लोगों में चीख पुकार मच गई। कुछ बारातियों ने बस की छत से कूदकर जान बचाई है।
महिला अपराध के मामले में दो माह में चार्जशीट करे। राज्य पुलिस मुख्यालय में एडीजी संजय आनंद राव लाटकर की अध्यक्षता में सोमवार को सभी क्षेत्रीय आईजी, डीआईजी और जिलों के एसपी के साथ महिलाओं के विरुद्ध लैंगिक अपराध तथा पोक्सो एक्ट से संबंधित दर्ज लंबित मामलों की समीक्षा के लिए एक बैठक आयोजित की गई। बैठक के दौरान निर्धारित समय सीमा दो माह में अंतिम प्रपत्र समर्पित करने के अनुपालन की समीक्षा की गई। इस दौरान चाईबासा, दुमका, सिमडेगा जैसे जिलों का प्रदर्शन अच्छा पाया गया, जबकि लोहरदगा, रामगढ़, बोकारो जैसे जिलों का प्रदर्शन संतोषजनक नहीं पाया गया है। 25 लाख की इनामी महिला नक्सली गिरफ्तार। Jharkhand पुलिस की विशेष टीम ने धनबाद से 25 लाख के इनामी कुख्यात नक्सली जया उर्फ चिंता को गिरफ्तार कर लिया है। वह Bihar Jharkhand special area committee की सदस्य थी। वह एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रयाग मांझी उर्फ विवेक उर्फ फुचना उर्फ नागो मांझी उर्फ करई उर्फ लेतरा की पत्नी है। नक्सली दंपति धनबाद के टुंडी थाना क्षेत्र के बल्लू बुढ़ा का मूल निवासी है। पुलिस जया से गुप्त ठिकाने पर पूछताछ कर रही है। उससे नक्सलियों के शीर्ष नेताओं के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी सूत्रों के अनुसार माओवादी पोलित ब्यूरो सदस्य प्रशांत बोस उर्फ बुढ़ा व उसकी पत्नी स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य शीला महारानी की गिरफ्तारी के बाद जया उर्फ चिंता को उसका पद मिला था। धन्यवाद।